नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं, अगर Zerodha के अंदर आपको BOID चेक करना हो तो आप कैसे कर सकते हैं। तो आपको दोनों तरीके से बताऊंगा। अगर आप एक डेस्कटॉप यूज करते हैं तो कैसे कर सकते हैं और अगर आप मोबाइल यूज करते हैं तो उस पर आप कैसे चेक कर पाएंगे। तो बिना देरी के चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और सबसे पहले समझते हैं कि BOID होता क्या है। BOID होता है बेनिफिशियरी ऑनर आइडेंटिफिकेशन नंबर। यहाँ पर ये जो नंबर होता है बेसिकली 16 डिजिट का नंबर होता है जो कि आपके डीमेट अकाउंट को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज में आता है। याद रखिएगा, आपके डीमेट अकाउंट को आइडेंटिफाई करने के लिए 16 नंबर का आईडी होता है जिसे हम बोलते हैं BOID। और ये जो BOID होता है ये बेसिकली हर क्लाइंट के लिए यूनिक होता है। और यहाँ पर ये कॉम्बिनेशन होता है DPID का और कस्टमर आईडी, यानी कि जिसे हम क्लाइंट आईडी या डीमेट अकाउंट नंबर भी बोलते हैं, ये उसका कॉम्बिनेशन होता है। तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से बनता है BOID। तो अगर आप देखेंगे CDSL का, तो CDSL का यहाँ पर आप देखेंगे तो 8 डिजिट का DPID स्टार्टिंग का होता है और लास्ट डिजिट का जो होता है 8 डिजिट का वो होता है क्लाइंट आईडी। तो यहाँ पर स्टार्टिंग की 8 डिजिट जो होती है वो DPID कहलाती है और लास्ट के 8 डिजिट जो होते हैं वो क्लाइंट आईडी कहलाते हैं। इसी तरह अगर आप NSDL में देखोगे तो यहाँ पर स्टार्टिंग की 8 डिजिट जो होती है वो DPID कहलाती है और लास्ट के 8 डिजिट जो होते हैं वो आपके क्लाइंट आईडी होते हैं। तो आई होप यहाँ पर आपको ये तो क्लियर हो गया होगा कि 16 डिजिट का नंबर होता है जिसे हम BOID कहते हैं, जो DPID और क्लाइंट आईडी से मिलकर बना होता है। तो अब बात करते हैं Zerodha के अंदर कैसे आप BOID को चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको डेस्कटॉप पे बताने वाला हूं, तो लेकर चलता हूं इसकी वेबसाइट पे। तो यहाँ पर हम आ गए हैं kite.zerodha.com वेबसाइट पे। अब आपको करना क्या है, आपका यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ पर लॉगिन करना है। तो मैं यहाँ पर मेरा अकाउंट जो है वो लॉगिन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने मेरा अकाउंट जो है वो लॉगिन कर लिया है। अब यहाँ पर आप कॉर्नर पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको आपका आईडी दिखेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर मिलता है प्रोफाइल सेक्शन, यहाँ पर आपको प्रोफाइल सेक्शन पे क्लिक करना है। तो प्रोफाइल सेक्शन पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा डीमैट बीओ। तो यहाँ पर इसके आगे जो नंबर लिखा हुआ है वो बेसिकली 16 डिजिट का नंबर है, जिसको मैंने थोड़ा ब्लर कर दिया है। तो यहाँ पर बेसिकली आप अपना BOID जो है वो इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आपको सिंपली क्या करना है, प्रोफाइल सेक्शन में जैसे ही जाएंगे तो आपको प्रोफाइल सेक्शन में BOID मिल जाएगा जो कि 16 डिजिट का है। तो ये तो हमने देख लिया कि अगर आप डेस्कटॉप यूज करते हो या फिर लैपटॉप यूज करते हो तो कैसे आप BOID चेक कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं मोबाइल पे कि मोबाइल पे इसको आप कैसे चेक करेंगे। इसके लिए सबसे पहले आपको आपकी काइट मोबाइल ऐप पे लॉगिन करना है। तो यहाँ मैंने मेरा लॉगिन कर लिया है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे का ऑप्शन दिखता है आपका कोड, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है और यहाँ पर आपको प्रोफाइल सेक्शन पे क्लिक करना है। और जैसे आप प्रोफाइल सेक्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ भी आप देख सकते हैं कि डीमैट बीओ लिखा हुआ आ रहा है। तो यहाँ पर ये आगे जो है 16 डिजिट का BOID लिखा हुआ है। तो इस तरह से आप Zerodha के अंदर अपना BOID चेक कर सकते हैं और इस BOID को चेक करने के बाद आप इजीली जाकर अपना TPIN जो है वो रीसेट कर सकते हैं। तो TPIN कैसे रीसेट करते हैं उसके लिए एक सेपरेट वीडियो मैंने बना दिया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप उसे चेकआउट कर सकते हैं और ये चेक कर सकते हैं कि BOID देखने के बाद आप कैसे TPIN को रीसेट करेंगे। तो आई होप यहाँ पर आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह की वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।